तो तब हम ज्वीट लॉस की बात करते हैं न तो तब हम ज्याद़ तर हाइपो-थारीडिस्म है वह हम हीज Carnus of अगर आपको हाइपो धारिडिजम है और आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो आपको अपनी लाइफ में कुछ चेंज़ लाने पड़ेंगे थोड़े बहुत चेंज़ जो है आपके जो लाइफस्टाइल में लाएंगे उससे आपको वेट लॉस हो सकता है देखिए खाना पी कि और क्या हमें वेट लॉस के लिए करना चाहिए तो सबसे पहले हम योगास के बारे में बहुत सुनते हैं जानते भी हैं और हमारे इंडिया में हमें माना जाता है कि हमें योगा जो है वो हमारे लिए सबसे इंपोर्टेंट डे की जो शुरुवात करनी है हमको वो हमको य सुर्य नमस्कार करते हैं तो उसमें कैया होते हैं कि हमारी फुल बॉडी एकससाइज होदी है तो को सुर्य नमस्कार करिए अगर आपको वेट लोस करनाया तो दूसरा जब भी हम वेटल से बारे में बात करते तो हम कुछ और आसन जैसे कि आजकर हम काफी बार देखते हैं कि काफी काफी नेम, aerobics जैसे exercises हो गई या फिर zumba classes हो गई तो अगर आप aerobics करते हैं और आप zumba classes करते हैं तो जो exercise करने से हमारी body में oxidative जो stress से वो कम होता है दूसरा आपकी जो functions है जो body के functions वो regular होने लग जाते हैं thyroid जो hormone होता है वो अच्छे से secret होने लग जाता है आपकी body में तो अगर आपकी body एकदम normalize रहेगी और अगर आप exercise अच्छे से करेंगे तो आपको क्या है? हाइपो-thyroidism की दिक्कत कम से कम रहेगी और आपको हाइपो-thyroidism का result जल्दी मिलेगा देखिए काफी पर हम देखते हैं कि thyroid की दवाई खाते हैं जो thyroxine hormone आप लेते हैं बाहर से उसके बाद भी weight loss नहीं हो रहा है तो उसका major कारण यही है कि आप physical activity नहीं कर रहे हैं तो आप दिमाग में ढाल दीजिए कि कम से कम आपको 30-35 मिनट सुबा और शाम को 15-20 मिनट वाक करनी है अगर आप और कुछ नहीं कर रहे हैं कोई active exercise नहीं कर रहे हैं तो आप वाकिंग कीजिए वाकिंग करने से भी क्या होता है कि जो thyroid hormone होता है उसका जो maintain maintenance होता है ना वो बाडी में नॉर्मलाइजड हो जाता है अच्छा जब हम बात कर रहे हैं योगाज आसनाज और साथ में exercise की तो साथ में हमको यह भी जानना जरूरी है कि weight loss अगर करना है thyroid में तो आपको क्या-क्या चीज़ें नहीं खानी है तो देखिए junk food आपको नहीं खाना है sweets आपको नहीं खाने ह oils आपको नहीं लेने है जिनमें high fat होता है वो वloबни Controls आपको नहीं ले ने हैं साथ में हम जब भी weight gain के बारे में और thyroid होता है तो goitrogen product है आपको नहीं bisam but क्या है तो जब भी हम goitrogen product के बारे में बात करते हैं तो अइक दिमाग में रखने की ऐसे food जो की thyroid gland को बोलते हैं कि तु अपना हॉर्मोन सिक्रीट मत कर मतलब आप इंटरफेर करते हैं वो कि आपको थायरेट जो हॉर्मोन है वो बनने नहीं देते हैं ऐसे कुछ प्रोड़क्स जो माने जाते हैं वो माने जाते हैं कॉली फ्लावर मतलब फूल घोबी कैबज जो दूसरी वाली खाना पसंद करते हैं और जो सीरियल्स है बहुत जादा वीट की रोटी खाना पसंद करते हैं या बहुत जादा अनाज खाते हैं तो आपको क्या है अनाज की मातरा कम करनी है अनाज जो होता है उसके अंदर जो कार्बो हाइडरेट जो होता है जो फैट होता है वो थोड़ आपको दी जाती है वो आपको रेगुलर लगते देखिए जो थाइरोग्जीन मेडिसिन है उसका मेजर काम क्या होता है कि आपका जो थाइरोड लेवल है उसको मेंटेन करना ठीक है अब अगर आप वह जो हॉर्मोन है वह अल्रेडी ले रहे हैं बोडी में और आपका जो काम क्या होता है मेटाबॉलिजम मतलब आपका जो डाइजेशन करके आपका जो फूड जो बॉडी में जो एनर्जी स्टोरेज हो रही है कि नहीं हो रही है वह मेटाबॉलाइस जो फूड आपने खाया उसका धंसे यूज जो करना है वह थाइरोड करवाता है तो अगर बॉलाइस का पेशन होना अब डाइजेस्ट अच्छे से नहीं हो रहा है तो वह फाक्ट ऐक्यूमूलेट होने लग जाता है तो मेटाबॉलिजम को कहते हैं कि जो हाइपो-ध्रेड ऐसम का पेशंट होता है हुसका मेटाबॉलिजम सलो चाह जैसे नॉर्मली जो खाना आप तो अगर आप प्रोपर मीडिसें डे रहे हैं तो उससे क्या होगा नापको प्राइड नॉर्मल बनेगा तो साथने आपको जो फैट इंक्रीज हो रहा है इसकी प्रप्लम कम हो जाएगी तो देखिये अंद में हमको यह समझना है कि बहुत सारे इसके Changi को अपयों आखा देडास में गोगार था कोई निनि घार में हां ध्यारी हमारी कोई कोई बीगे थानी और सब्सक्राइब कोई फक्रेशिंगे तौन सबब इसक्राइब में डिका है ज … प्रवाइब error can myself cham When a key अगर अब्वाइब नहीं ले रहे हैं और फायरई हूर्मोन यह हो रहा है से बॉणग से अहीं बन रहा है बॉडी में तो उसकी वज़ा से पॉसिबिल्टी है कि आपका जो वेट लॉस है वह नहीं हो रहा होगा तो यह तीनों चीजा को आप ख्याल रखी और आप हाइपो थारेडिजम से जल्दी चुटकारा पाएंगे और यह जो हाइपो थारेडिजम जो है यह क्रोनिक कंडीशन है क्रोनिकली चलता है यह तो अगर आप अपनी सेहत का ख्याल आपाएंगे धन्यवाट